जिसकी अपनी कोई औकात और वजूद नहीं, शहीद होकर राजनीति करता हो। सबसे ज्यादा मगध में वोट लिया और औकात नहीं हुई इतनी बड़ी घटना के बाद बेलागंज के थाना के आगे जाकर के बैठ जाए। हिम्मत नहीं हुई कि पचहत्तर एमएलए लेकर के बैठ जाए। चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए, जहां पर गरीबों का सबसे ज्यादा वोट मिला इस ना समझ जाहिल पॉलिटिशियन को, जो पिता के शहीद पर सिर्फ राजनीति करना चाहता है। ना एक बार पिता की चिंता, ना इस बिहार के किसी लोगों की चिंता, बस उसकी चिंता दुष्टता की, धूर्तई की, सिर्फ कुर्सी, एन can प्रकार कुर्सी और पैसा, एमएलसी से पैसा, हर एमएलसी के पैसा। ये हाल है। मैं धन्यवाद दूंगा माले के साथियों को जिन्होंने पप्पू यादव के बाद हिम्मत दिखाई। मैं अपील करता हूं कांग्रेस से कि लगातार बिहार की हालात पर आपको आगे आना चाहिए। दरभंगा और गया में कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए। और हम मुख्यमंत्री जी से आग्रह करेंगे, दोनों की जांच आप या तो सीबीआई से कराएं या तो किसी वर्तमान न्यायाधीश से आप करवा दें। और तत्काल जो जो लोग दरभंगा में इन्वॉल्व है पॉलिटिशियन, उस पर एफआईआर हो, और जो जो पदाधिकारी और गुंडे गया में इन्वॉल्व हो उस पर बर्खास्त हो और उस पर एफआईआर लॉन्च।